Hey guys, welcome back to my YouTube channel Compo Tricks. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कैसे आप अपनी youtube videos के लिए movie clips या tv serial की वीडियो को यूज़ कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, सबसे पहले हम जान लेते हैं क्या आप वाकई में मूवी की क्लिप्स या tv serial की वीडियो को यूज़ कर सकते हैं। तो मेरा जवाब है जी नहीं, बिल्कुल नहीं। जी हाँ दोस्तों, आपको जानकर हैरानी होगी, लेकिन आपको बता दूं कि आप किसी भी मूवी की क्लिप को या tv serial की वीडियो को डायरेक्ट अपने चैनल पे अपलोड नहीं कर सकते हैं। ऐसा इसलिए कि उससे रिलेटेड जो भी पर्सन होगा या डायरेक्टर या जो भी उससे रिलेटेड पर्सन है, ऑथराइज्ड पर्सन है, वो आपको डायरेक्ट copyright क्लेम भेज सकता है या फिर डायरेक्ट copyright स्ट्राइक भी दे सकता है। अगर लगातार उसने copyright स्ट्राइक दे दी, हो सकता है आपका चैनल भी टर्मिनेट हो जाए। ऐसा इसलिए क्योंकि मेरे काफ़ी सारे नॉन पर्सन हैं जिन्होंने इस तरह के चैनल बनाए थे, उनकी काफ़ी वीडियोस इस तरह से अपलोड हुई थी, उसके बाद जल्द ही उनकी copyright स्ट्राइक आने से चैनल भी डिलीट हो गया है। चलिए हम बात कर लेते हैं कि आप लोग इस तरह की वीडियोस किस तरह से अपलोड कर सकते हैं, किस तरह से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, आपने youtube पर देखा होगा कि आप किसी भी मूवी के बारे में या हम बात कर लें किसी भी ट्रेंडिंग मूवी के बारे में, अभी फ़िलहाल की मैं बात करूं तो एक पुष्पा नाम की मूवी आई थी जिसमें लोगों ने भर भर के उसका इस्तेमाल किया है। उसमें सिंपली उन्होंने किया कुछ नहीं है, उसके पोस्टर को यूज़ किया है और उसकी कुछ इमेजेस को यूज़ किया है। ठीक है दोस्तों, इस तरह की पिक्चर और इमेजेस आपको गूगल पर आसानी से मिल जाएंगी, आप उनको इमेजेस को यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आप डायरेक्ट क्लिप को यूज़ नहीं कर सकते हैं। उसमें आपने सिंपली करना कुछ नहीं है, मूवी के बारे में बता के उसमें कुछ आपको रिव्यू कर देना है। ठीक है दोस्तों, आप ट्रेलर देख लीजिए, ट्रेलर के अकॉर्डिंग आप थोड़ा बहुत उसमें रिव्यू कर दीजिए, बस आपका वीडियो बनकर तैयार है। इस तरह से वीडियो बना के लोग महीने के लाखों रुपए कमा रहे हैं। ठीक है दोस्तों, इस तरह से आपने भी काम करना है। याद रहे, आपने डायरेक्ट मूवी की किसी क्लिप को यूज़ नहीं करना है। अगर आप सोचें हम लोग थिएटर में जाके फर्स्ट डे फर्स्ट शो देख लें, उसको वीडियो रिकॉर्डिंग कर लें, फिर हम जाके अपलोड कर देंगे अपने चैनल पे, तो ऐसा भी नहीं होगा, क्योंकि ऐसा करने से भी कंपनी आपको copyright क्लेम दे देगी। ठीक है दोस्तों, अगर ऐसा ना हो तो आप आजमा के देख लें, थिएटर में जाएँ, उसको रिकॉर्डिंग करें, आप किसी नए चैनल बना के उस पर अपलोड करके देखें, पब्लिक ना करें, उसके बावजूद भी आपको वहाँ पे copyright क्लेम देखने को मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, इस तरह की गलती मत करें। अपना जब भी चैनल बनाएं मूवी रिलेटेड, उसमें मूवी का सिर्फ रिव्यू करें। उससे रिलेटेड आपने I D M B website का नाम तो ज़रूर सुना होगा, वहाँ पे आपको किसी भी मूवी से रिलेटेड किस ईयर में वो पब्लिश हुई थी, उससे रिलेटेड डायरेक्टर, म्यूजिक डायरेक्टर, को एक्टर्स, एक्टर्स सब के बारे में इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। वहाँ से इन्फॉर्मेशन लेके आप डायरेक्ट उसको वर्बली वॉइस ओवर कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, सिंपली आपने कुछ नहीं करना है, आपने सिर्फ मूवीज़ की पोस्टर लेने हैं, मूवीज़ के इमेजेस लेनी है, एक्टर एक्टर्स के फ़ोटो लेने हैं, बस उसके कुछ सीन्स के फ़ोटो लेने हैं, और हो सकता है हल्का फुल्का कट करके आप ट्रेलर में से भी कुछ सेकंड की क्लिप ले सकते हैं। ठीक है, उसके बाद सिंपली अपना वॉइस ओवर करना है, उसके बारे में रिव्यू करना है। इस तरह से अगर आप मूवी का अपलोड करेंगे पार्ट, तो यकीनन आपको कभी भी copyright स्ट्राइक नहीं आएगा, आप अच्छे खासे पैसे भी इसमें कमा सकते हैं।
मैं किसी का एग्जांपल नहीं ले रहा हूँ। अगर आप youtube पर सर्च करेंगे तो आपको ढेरों वीडियोस ऐसी मिल जाएंगी जो ट्रेंडिंग में चलती हैं, इन पे मिलियंस में व्यूज़ होते हैं, ये लोग अच्छा खासा पैसा भी कमाते हैं। ये लोग सिर्फ और सिर्फ उनकी फ़ोटो को यूज़ करते हैं, उसके पोस्टर को यूज़ करते हैं, उसके बाद सिर्फ सिंपली उसमें वॉइस ओवर करते हैं। ठीक है दोस्तों, इस तरह से आप भी अपनी वॉइस ओवर करके इसमें कमाल कर सकते हैं, तो अच्छे खासे पैसे कमा सकते हैं। तो दोस्तों, आज ही अपना मूवी से रिलेटेड अपना youtube channel बनाइए और महीने के अच्छे खासे पैसे कमाइए। मैं इसी तरह की टिप्स और ट्रिक्स आपके लिए लाता रहता हूँ। अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना कर रखा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, साथ ही notification Bell icon को जरूर प्रेस करें। चलिए फिर मुलाकात होगी नई वीडियो में नई टिप्स और ट्रिक्स के साथ। देखते रहिए compo tricks.